हालिलुया, सबको जा मिसी की, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल यसु का संदेश में, आसा करते हूं कि आप सब भले चंगे होंगे और परमेश्वर के राचे में खूस होंगे, प्रातना करते हैं परमेश्वर से कि उसने हमें आज कई अच्छा दिन दिखाया हमें संभाले रखा, हमें जीवतों की दुनिया में जीवित रखा, धन्यवाद करते हैं परमेश्वर नका कि उसने हमारी गलतियों को समा दिया, हमें ये मोका दिया, हम उसके वचनों को पढ़ने पाएं, आमें, अलेलुया, तो लिए आज हम अपने वचन की ओर चलते हैं, जो नया नियम मती से उनिस्वा अध्याय है, आसकरते हूं कि आप सभी से भ्यान पुर्वक सुनेंगे, ये वचन आपके जीवनों में कारिया करें, हजार गुना और सो गुना फलो को लेकर आएं, और आपकी हरे एक दुख, दर, संकट और बिमारियों को दूल करें, आमें आज का हमारा बचन है, तलाक के विश्य येशू की सिक्ष्या, जब येशू ये बाते कहा चुका, तो गलील से चला गया, और यर्दन के पार यहुदिया के परदेश में आया, तब बड़ी भीड उसके पीछे हो ली, और उसने वहां उन्हें चंगा किया, तब फरीसी उस उन्हें बनाया, उसने आरम से नर और नारी बना कर कहा, इस कान मनुश्य अपने माता पिटा से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे, अब वे दो नहीं प्रंतु एक तन है, इसलिए जिसे प्रमेश्वर ने जोड़ा है, उसे मनुश्य अ को छोड़ देने की आग्यादी, प्रंतु आरम से ऐसा नहीं था, और मैं तुम से कहता हूं कि जो को व्याविचार को छोड़ और किसी कान से अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से विवा करेव है, व्याविचार करता है, चेलो ने उससे कहा, यदि पुरूस काइस्त्री क तो युहा करना अच्छा नहीं, उसने उनसे कहा, सब यह वचन, ग्रहन नहीं कर सकते कि यवल वे जिनको यह दान दिया गया है, क्योंकि कुछ नपुंसक ऐसे हैं, जो माता के गरभ ही से ऐसे जनमे, और कुछ नपुंसक ऐसे हैं, जिसे मनुष्या ने नपुंसक बनाया, और कुछ नपुंसक ऐसे हैं जिन्होंने स्वर्ग के राज्चे के लिए अपने आपको नपुंसक बनाया, जो इसको ग्रहेंड कर सकता है, वहें ग्रहेंड करें, बालकों को आसिवाद, तब लोग बालकों को उसके पास लाए और वहें उन पर हाथ रखे और प्रातना करें, पर चेलों ने उन्हें डाटा, येशु ने कहा बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना ना करो, क्योंकि स्वर्ग का राज्या एसो ही का है और वह उन पर हाथ रखकर वहां से चला गया धनी युवक और अनन्त जीवन एक मनुशे येशु के पास आया और उसे का हे गुरू मैं कौन सा भला काम करूं कि अनन्त जीवन पाऊं उसने उसे कहा तु मुझसे भलाई के विस्य मे क्यों पुछता है भला तो एक ही है पर यदि तु जीवन में प्रवेश करना चाता है तो आग्याओं को माना कर उसने उससे कहा कौन सी आग्याई येशु ने कहा यह है कि हत्या नय करना व्या विचार ना करना चोरी ना करना जोठी गवाई ना देना अपने माता और अपन की धुटी है येशु ने उससे कहा यदि तु सिद्ध होना चाहता है तो जा अपना माल बेज कर कंगालों को दे तो तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा और आकर मेरे पीछे गो ले प्रंतु वह जवानी है बासुन उदास होकर चला गया तो कि वह बहुत धनी था तब येशु ने अपने चेलों से कहा मैं तुम से सच कहता हूं धन्वान का स्वर्ग के राजय में परवेश करना कठीन है तुम से फिर कहता हूं कि प्रमेश्वर के राजय में धन्वान के परवेश करने से उट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है यह सुनकर चेलों ने बहुत जकित होकर कहा फिर किसका उदार हो सकता है येशु ने उनकी और देखकर कहा मनुश्यों से तो यह नहीं हो सकता प्रंतु प्रमेश्वर से सब कुछ हो सकता है इस पर पत्रस ने उससे कहा देख हम तो सब कुछ चोड़ के तेरे पीछे हो लिया है तो हमें क्या मिलेगा येश सुनों पर बैठ कर इसराइल के बारा गोत्रों का न्याय करोगे और जिस किसी ने घरो या बाईयों या बहनों या पिता या माता या बाल बच्चों या खेतों को मेरे नाम के लिए छोड़ दिया है उसको सोगुना मिलेगा और वैं अनंत जीवन का दिकारी रहेगा सब्जान को सब्सक्राइब करें सबको जया में सुझा